बहुत से लोग मुझे से बूचने की हम stable update पर run कर रहे हैं, हम stable version पर run कर रहे हैं, एक Xiaomi phone पर और मुझे जाना है beta पर आज मैं आपको बताओंगा कि कैसे आप अगर stable version पर run कर रहे हैं और आपको जाना है beta update पर बिना bootloader unlock करके ना ही आपको computer की जरुवत हैं मैं आपको इस फोन से आपको बताऊँगा कि कैसे आप स्टेबल से बीटा में जा सकते हैं फिर आपको अधर ग्लोबल बीटा अपडेट जिखने को बल जाएंगे जिसमें एक डो बग्स होते हैं पर अगर आपको ग्लोबल बीटा अपडेट में जाना है में को जाना है बीटा वर्जिन में क्योंकि मुझे वीकली अफडेट चाहिए अगर मैं आपको इदर बता हूं कि कैसे आप स्टैबल से बीटा में जा सकते हैं सबसे पहले मैं आपको एक न्यूस पता जाना चाहता हूं कि अब यूए का जो रों पेज है जो जिदर से हम अधार रों डाउनलोड करते हैं वो शट्डाउन हो चुका है पर हम फिर भी इसको एकसेस कर सकते हैं मैंने एक लिंक डिस्कृशन में दिये जिस लिंक को आपको अपने मोबाइल फोन में अगर पीसी में फोलें तो ट्रिक काम डाउनलोड करना है जैसे कि मेरा फोन है डाइडमी 3S में आपको एक्जांबल दिखाता हूं कि कैसे हम इदर बीटा अपडेट बीटा रों को सिलेक्ट करके डाउनलोड करेंगे जैसे कि अब देख सकते हैं यह ग्लोबल रोम में मेरा फोन रण कर रहा है और यह है 8.4.28 ड पर देख सकते हैं चाहिए यह चाहिए घर डाउनलोड करों में में इसे को हैज्टा बीटा बाल करता है और अगर और आपके बास कोई भी फोन आपको एस्तर से ही सिलेक्क करना है क्लिक करने के बाद download automatically start हो जाएगा अभी कुछ 20-25 मिन लग जाता है download होने में क्योंकि मैं जीओ पे अभी connected हूँ and जिसे कि मैंने अपना रोम डाउनलोड कर लिया है सबसे पहले आपको अपने file manager में जाना है जिदर आपकी रोम डाउनलोड हुई है अब जैसे कि मैंने तो अपने laptop डाउनलोड की थी अब आपको इदर रोम फाइल देखने को मिल जाएगी सबसे पहले आपको करना का एक folder बनाना है download के बाद आपको इदर यह symbol देना है उसके बाद लिखना है रोम और अंडर्सको देना है और download a Roam का फोल्डर बनाना है फोल्डर बनाने के बाद आपकी जिदर भी रोम फाइल है लेप्टॉप में है आपको बस उडर पेस्ट करना है उस फोल्डर में जिसे कि मेरे file minager में है तो मैं कट करके इससे download a room के folder में पेस्ट करदूँगा अब यह है मेरी Global Beta Room और 8.4.28 इसका वर्जन है अब मुझे इसको स्टेबल से अभी मुझे बीटा में जाना है सबसे फिले मैं इस सेटिंग्स में जाऊंगा आप रों डॉलो करने के बाद इस फोल्डर में कॉपी करके आपको अब सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के पाद अबॉट फोल में जाना है मेक शर आपका पूरा डेटा बैक अप है क्योंकि मैंने एक एस पर डेडी के रहे वीडियो बनाए कि कैसे आप अपने फोन को बैक अप कर सकते हैं आपका वाट्स अप हो गया आपके सारे मीडिया फाइल्स, कॉंटेक्स, कॉल लॉग्स, मैसेज़ेस, वीडियो और फोटोस तो आप वो वीडियो चेक कीजिए कि कैसे आप अपने फोन को बैक अप कर सकते हैं क्योंकि अगर आपको स्टेबल से बीटा जाने तो आपका पूरा डेटा करना है क्योंकि यह वेरिफाय करने वाला है अब आपको इदर 3. menu पर क्लिक करना है 3. menu पर क्लिक करने के बाद चूज अपडेट पेकेज का ओप्शन देखने हो मिल जाते है अब डाउनलोड एरो में आपको इदर जाना है आपकी यह रोम आपको सेलेक करना है हुए और क्लिक करना है सबसे पहले इसकी इंफॉरी सेले निर्कलेगा उसको देक्रिक्ट करेगा क्योंकि एड़िक्रिक्ट करने के बाद उसको एक्सट्रे करेगा और आफिशल वेसरे डानलोड हुई है या नहीं देख सकते हैं अधर you are going to revert to Mio version 8.4.28, your personal data will be erased, make sure to backup anything you want to keep before you start the process. जैसे कि मैंने कहा कि आपका पूरा data reset होने वाला है, आपको अपने phone को backup करना होगा, अगर आपको नहीं पता है कि कैसे आप backup कर सकते हैं with WhatsApp, तो आपको मैंने इस वीडियो की link discussion में लिए जिसे आप with WhatsApp, आपके contacts, media files को backup कर सकते हैं, आपकी app data को भी backup कर सकते हैं, मुझे लगता ह करें, erase and update और आपका phone reboot होगा, 10-15 minutes का process है, उसके बाद आप आप आजाएंगे beta version पे, मेरा phone on हो चुका है, और सबसे पहले है कि device locked है, क्योंकि इदर मेरा MI account पहले sign in था, तो आपको activate this device पर click करना है, और आपको MI account का password डालना है, make sure कि आपका MI account का password आपको याद है, so activate पे device को set up करना पदेगा, so finally guys, मैं अभी आ चुका हूँ, the beta update में, जिसके आप देख सकते हैं, फोड़ा भी आ जाता है, जब आप कोई भी सब्सक्राइब करें, चलिए सबसे पहले में, तो मैं settings में आपको दिखा दूँ कि मैं बीटा पर हूँ या नहीं, settings में about phone में जाके आपको इदर देखने को मिल जाएगा कि मैं अभी रन करना हूँ, अब अब यहां ग्लोबल, 8.4.28 बीटा, तो जैसके अब देख सकते हैं, system update में भी इदर checking हो रहा है, और मैं हूँ अभी इदर बीटा वर्जन पे, अब मैं अगर आपको बीटा वर्जन के कुछ बातों के पराएं में बता दूँ तो आपको वीकली अपडेट से रिखने ह अब जैसे की देख सकते हैं, अब बीटा अपडेट में अब यहां पहले आजाता है, तो इसके लिए लोग ग्लोबल बीटा पे स्विच करते हैं, अब सबसे important feature के लिए मैं आया हूं जो की split screen का feature, इसको global beta update में बला है, जैसे की आप इदर देख सकते हैं, कि एदर split screen का feature मे प्रोसीजर है कि कैसे आप stable से beta में आ सकते हैं, वीडियो आने वाला है कि beta से stable में कैसे जा सकते हैं, तो आप मज़ा उठाइए beta update का, और make sure कि आपका पूरा data backup है, जैसे कि मैं अभी restore करने वाला हूं, कोई भी doubt हो, comment section है, बताइए मैं comment section में reply करने की पूरी कोशिश करूँ यहां तो आप मुझे Instagram पेज पर reply कर सकते हैं,